अध्याय आठ, संज्ञा से अव्यय तक। फ्रॉम नाउन टू डिक्लाइनेबल्स संज्ञा नाउन परिभाषा। संज्ञा को नाम भी कहा जाता है। किसी प्राणी, वस्तु, स्थान, भाव आदि का नाम ही उसकी संज्ञा कही जाती है। दूसरे शब्दों में किसी का नाम ही उसकी संज्ञा है तथा इस नाम से ही उसे पहचाना जाता है। संज्ञा ना हो तो पहचान अधूरी है और भाषा का प्रयोग भी बिना संज्ञा के संभव नहीं है। संज्ञा के प्रकार। संज्ञा तीन प्रकार की होती है। एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा। दो, जातिवाचक संज्ञा। तीन, भाववाचक संज्ञा। एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा प्रॉपर नाउन जो किसी व्यक्ति, स्थान या वस्तु का बोध कराती है, जैसे राम, गंगा, पटना आदि। दो, जातिवाचक संज्ञा कॉमन नाउन जो संज्ञा किसी जाति समूह का बोध कराती है, वो जातिवाचक संज्ञा कही जाती है, जैसे नदी, पर्वत, लकड़ी आदि। नदी जातिवाचक संज्ञा है क्योंकि ये सभी नदियों का बोध कराती है, किंतु गंगा एक विशेष नदी का नाम है, इसीलिए गंगा व्यक्तिवाचक संज्ञा है। जातिवाचक संज्ञा के दो भेद हैं। एक, द्रव्यवाचक संज्ञा, जिस संज्ञा शब्द से उस सामग्री या पदार्थ का बोध होता है, जिससे कोई वस्तु बनी है, जैसे सोना, चांदी, तांबा, लोहा, ऊन आदि। दो, समूहवाचक संज्ञा, जो संज्ञा शब्द किसी एक व्यक्ति का वाचक न होकर समूह या समुदाय के वाचक है, जैसे वर्ग, टीम, सभा, समिति, आयोग, परिवार, पुलिस, सेना आदि। तीन, भाववाचक संज्ञा, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, किसी भाव, गुण, दिशा आदि का ज्ञान कराने वाले शब्द भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं, जैसे क्रोध, मिठास, यौवन, कालिमा आदि। भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण जातिवाचक संज्ञा शब्दों से, सर्वनाम से, विशेषण से तथा अव्यय से किया जा सकता है, जैसे जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा, पुरुष से पुरुषत्व, नारी से नारीत्व, गुरु से गुरुत्व, सर्वनाम से भाववाचक संज्ञा, अपना से अपनत्व, मम से ममत्व, निज से निजत्व। विशेषण से भाववाचक संज्ञा, सुंदर से सुंदरता या सौंदर्य, वीर से वीरता या वीरत्व, धीर से धीरता या धैर्य, ललित से लालित्य, अव्यय से भाववाचक संज्ञा, दूर से दूरी, निकट से निकटता, नीचे से निचाई, रुकना से रुकावट, थकान से थकावट। संज्ञा का पद परिचय, पार्सिंग ऑफ़ नाउन। वाक्य में प्रयुक्त शब्दों का पद परिचय देते समय संज्ञा उसका भेद, लिंग, वचन, कारक एवं अन्य पदों से उसका संबंध बताना चाहिए, जैसे राम ने रावण को बाण से मारा। एक, राम संज्ञा व्यक्तिवाचक पुल्लिंग एक वचन कर्ता कारक मारा क्रिया का कर्ता। दो, रावण संज्ञा व्यक्तिवाचक पुल्लिंग एक वचन कर्म कारक मारा क्रिया का कर्म। तीन, बाण संज्ञा जातिवाचक पुल्लिंग एक वचन करण कारक मारा क्रिया का साधन। पद परिचय में वाक्य के प्रत्येक पद को अलग अलग करके उसका व्याकरणिक रूप स्वरूप बताते हुए अन्य पदों से उसका संबंध बताना पड़ता है। इसे अन्वय भी कहते हैं। संज्ञा का रूप परिवर्तन लिंग, वचन, कारक के अनुरूप होता है, अतः इन पर विचार करना भी आवश्यक है।
एक, लिंग, जेंडर। लिंग का शाब्दिक अर्थ है चिन्ह। शब्द के जिस रूप से ये जाना जाए कि वर्णित वस्तु या व्यक्ति पुरुष जाति का है या स्त्री जाति का, उसे लिंग कहते हैं। लिंग के द्वारा संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि शब्दों की जाति का बोध होता है। हिंदी में दो लिंग है, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। हिंदी में लिंग निर्धारण। इसके लिए निम्न आधार ग्रहण किए जाते हैं। एक, रूप के आधार पर। दो, प्रयोग के आधार पर। तीन, अर्थ के आधार पर। एक, रूप के आधार पर। रूप के आधार पर लिंग निर्णय का तात्पर्य है शब्द की व्याकरणिक बनावट। शब्द की रचना में किन प्रत्ययों का प्रयोग हुआ है तथा शब्दांत में कौन सा स्वर है, इसे आधार बनाकर शब्द के लिंग का निर्धारण किया जाता है। जैसे एक, पुल्लिंग शब्द। एक, अकारांत अकारांत शब्द प्रायः पुल्लिंग होते हैं, जैसे राम, सूर्य, क्रोध, समुद्र, चीता, घोड़ा, कपड़ा, घड़ा, गधा आदि। पृष्ठ अड़सठ। तो वो भाववाचक संज्ञाएँ जिनके अंत में त्व, व, य होता है, वो प्रायः पुल्लिंग होती है, जैसे गुरुत्व, गौरव, शौर्य आदि। तीन, जिन शब्दों के अंत में पा, पन, आव, आवा, खाना जुड़े होते हैं, वो भी प्रायः पुल्लिंग होते हैं, जैसे बुढ़ापा, मोटापा, बचपन, घुमाव, बुलावा, पागलखाना आदि। दो, स्त्रीलिंग शब्द। एक, आकारांत शब्द स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे लता, रमा, ममता। दो, इकारांत शब्द भी प्रायः स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे रीति, तिथि, हानि, किंतु इसके अपवाद भी हैं, कवि, कपि, रवि, पुल्लिंग है। तीन, इकारांत शब्द भी प्रायः स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे नदी, रोटी, टोपी, किंतु अपवाद भी हैं, जैसे हाथी, दही, पानी, पुल्लिंग। चार, आई, इया, आवट, आहट, ता, इमा प्रत्यय वाले शब्द भी स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे लिखाई, डिबिया, मिलावट, घबराहट, सुंदरता, महिमा। स्त्रीलिंग प्रत्यय, पुल्लिंग शब्द को स्त्रीलिंग बनाने के लिए कुछ प्रत्ययों को शब्द में जोड़ा जाता है, जिन्हें स्त्री प्रत्यय कहते हैं। एक, ई, बड़ा, बड़ी, छोटा, छोटी, भला, भली। दो, इनी, योगी, योगिनी, कमल, कमलिनी। तीन, इन, धोबी, धोबिन, तेली, तेलिन। चार, नी, मोर, मोरनी, चोर, चोरनी। पाँच, आनी, जेठ, जेठानी, देवर, देवरानी। छह, आइन, ठाकुर, ठाकुराइन, पंडित, पंडिताइन। सात, इया, बेटा, बिटिया, लोटा, लुटिया। दो, प्रयोग के आधार पर। प्रयोग के आधार पर लिंग निर्णय के लिए संज्ञा शब्द के साथ प्रयुक्त विशेषण, कारक चिन्ह एवं क्रिया को आधार बनाया जा सकता है। जैसे एक, अच्छा लड़का, अच्छी लड़की, लड़का पुल्लिंग, लड़की स्त्रीलिंग। दो, राम की पुस्तक, राम का चाकू, पुस्तक स्त्रीलिंग है, चाकू पुल्लिंग है। तीन, राम ने एक रोटी खाई, रोटी स्त्रीलिंग, क्रिया स्त्रीलिंग। राम ने आम खाया, आम पुल्लिंग, क्रिया पुल्लिंग। तीन, अर्थ के आधार पर। कुछ शब्द अर्थ की दृष्टि से समान होते हुए भी लिंग की दृष्टि से भिन्न होते हैं। उनका उचित एवं समयक प्रयोग करना चाहिए, जैसे कवि, कवयित्री, महान महती, विद्वान, विदुषी, साधु, साध्वी, नेता, नेत्री। उपयुक्त शब्दों का सही प्रयोग करने पर ही शुद्ध वाक्य बनता है, जैसे एक, आपकी महान कृपा होगी, अशुद्ध वाक्य, आपकी महती कृपा होगी, शुद्ध वाक्य। दो, वो एक विद्वान लेखिका है, अशुद्ध वाक्य, वो एक विदुषी लेखिका है, शुद्ध वाक्य। वाक्य रचना में लिंग संबंधी अनेक अशुद्धियाँ होती हैं, सजग एवं सचेत रहकर ही इन अशुद्धियों का निराकरण हो सकता है। दो, वचन, नंबर। परिभाषा। वचन का अभिप्राय संख्या से है। विकारी शब्दों के जिस रूप से उनकी संख्या एक या अनेक का बोध होता है, उसे वचन कहते हैं। हिंदी में केवल दो वचन है, एक वचन, बहुवचन। एक एक वचन शब्द के जिस रूप से एक वस्तु या एक पदार्थ का ज्ञान होता है, उसे एक वचन कहते हैं, जैसे बालक, घोड़ा, किताब, मेज आदि। दो, बहुवचन। शब्द के जिस रूप से अधिक वस्तुओं या पदार्थों का ज्ञान होता है, उसे बहुवचन कहते हैं, जैसे बालकों, घोड़ों, किताबों, मेजों आदि। बहुवचन बनाने में प्रयुक्त प्रत्यय। एक, ए, आकारांत पुल्लिंग, तद्भव संज्ञाओं में अंतिम आ के स्थान पर ए कर देने से बहुवचन हो जाता है, जैसे घोड़ा से घोड़े, लड़का से लड़के, गधा से गधे। दो, ए, आकारांत एवं आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों में ए जोड़ने पर वो बहुवचन बन जाते हैं, जैसे पुस्तक से पुस्तकें, बात से बातें, सड़क से सड़कें, माता से माताएँ, लेखक से लेखिकाएँ। तीन, या। या इकारांत इकारांत स्त्रीलिंग शब्दों में जुड़कर उसे बहुवचन बना देता है, जैसे जाति से जातियाँ, रीति से रीतियाँ, नदी से नदियाँ, लड़की से लड़कियाँ। चार, औ। औ का प्रयोग करके भी बहुवचन बनते हैं, जैसे कथा से कथाओं, साधु से साधुओं, माता से माताओं। पाँच कभी कभी कुछ शब्द भी बहुवचन बनाने के लिए जोड़े जाते हैं, जैसे वृंद से मुनिवृंद, जन से युवजन, गण से कृषकगण, छात्र से छात्रवर्ग, लोग से नेता लोग आदि। वाक्य में वचन संबंधी अनेक अशुद्धियाँ होती हैं जिनका निराकरण करना आवश्यक है, जैसे एक, कुछ शब्द सदैव बहुवचन में ही प्रयुक्त होते हैं, जैसे एक, प्राण, मेरे प्राण छटपटाने लगे। दो, दर्शन, मैंने आपके दर्शन कर लिए। तीन, आँसू, आँखों से आँसू निकल पड़े। चार, होश, शेर को देखते ही मेरे होश उड़ गए। पाँच, बाल, मैंने बाल कटा दिए। छह, हस्ताक्षर, मैंने कागज़ पर हस्ताक्षर कर दिए। पृष्ठ उनहत्तर। दो, कुछ शब्द नित्य एक वचन होते हैं, जैसे एक, माल से माल लूट गया। दो, जनता जनता भूल गई। तीन, सामान सामान खो गया। चार, सामग्री, हवन सामग्री जल गई। पाँच, सोना सोना का भाव कम हो गया। तीन, आदरणीय व्यक्ति के लिए बहुवचन का प्रयोग होता है। एक, पिताजी आ रहे हैं। दो, तुलसी श्रेष्ठ कवि थे। तीन, आप क्या चाहते हैं?
चार, अनेकों शब्दों का प्रयोग गलत है, एक का बहुवचन अनेक है, अतः अनेकों का प्रयोग अशुद्ध माना जाता है, जैसे एक, वहाँ अनेकों लोग थे, अशुद्ध, वहाँ अनेक लोग थे, शुद्ध। दो, बाग में अनेकों वृक्ष थे, अशुद्ध, बाग में अनेक वृक्ष थे, शुद्ध। तीन, कारक, केस। परिभाषा, संज्ञा या सर्वनाम का वाक्य के अन्य पदों, विशेषतः क्रिया से जो संबंध होता है, उसे कारक कहते हैं, जैसे राम ने रावण को बाण से मारा। इस वाक्य में राम क्रिया यानी मारा का करता है, रावण इस मारण क्रिया का कर्म है, बाण से ये क्रिया संपन्न की गई है, अतः बाण क्रिया का साधन होने से करण है। कारक एवं कारक चिन्ह। हिंदी में कारकों की संख्या आठ मानी गई है। इन कारकों के नाम एवं उनके कारक चिन्हों का विवरण इस प्रकार है। कारक और कारक चिन्ह। एक, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान को के लिए अपादान से संबंध का की के अधिकरण में पर संबोधन हे अरे। करण और अपादान में अंतर। करण और अपादान दोनों कारकों से से चिन्ह का प्रयोग होता है, किंतु इन दोनों में मूलभूत अंतर है। करण क्रिया का साधन या उपकरण है। कर्ता कार्य संपन्न करने के लिए जिस उपकरण या साधन का प्रयोग करता है, उसे करण कहते हैं। जैसे, मैं कलम से लिखता हूँ। यहाँ कलम लिखने का उपकरण है, अतः कलम शब्द का प्रयोग करण कारक में हुआ है। अपादान में अपाय यानी अलगाव का भाव निहित है, जैसे पेड़ से पत्ता गिरा। अपादान कारक पेड़ में है, पत्ते में नहीं, जो अलग हुआ है उसमें अपादान कारक नहीं माना जाता, अपितु जहाँ से अलग हुआ है उसमें अपादान कारक होता है। पेड़ तो अपनी जगह स्थिर है, पत्ता अलग हो गया अतः ध्रुव यानी स्थिर वस्तु में अपादान होगा। एक अन्य उदाहरण, वहाँ वह गाँव से चला गया, यहाँ गाँव में अपादान कारक है। कारकों की पहचान। कारकों की पहचान कारक चिन्हों से की जाती है। कोई शब्द जिस किस कारक में प्रयुक्त है, ये वाक्य के अर्थ पर भी निर्भर है। सामान्यतः कारक निम्न प्रकार पहचाने जाते हैं। एक, कर्ता, क्रिया को संपन्न करने वाला। दो, कर्म, क्रिया से प्रभावित होने वाला। तीन, करण, क्रिया का साधन या उपकरण। चार, संप्रदान, जिसके लिए कोई क्रिया संपन्न की जाए। पांच, अपादान, जहां अलगाव हो वहां ध्रुव या स्थिर में अपादान होता है। छह, संबंध, जहां दो पदों का पारस्परिक संबंध बताया जाए। सात, अधिकरण, जो क्रिया के आधार, स्थान, समय, अवसर आदि का बोध कराए। आठ, संबोधन, किसी को पुकार कर संबोधित किया जाए। वाक्य में कारक संबंधी अनेक अशुद्धियां होती हैं, इनका निराकरण करके वाक्य को शुद्ध बनाया जाता है। जैसे अशुद्ध वाक्य और शुद्ध वाक्य। एक, तेरे को कहाँ जाना है? शुद्ध वाक्य, तुझे कहाँ जाना है? दो, वो घोड़े के ऊपर बैठा है।
फोर, वह घोड़े पर बैठा है। तीन, रोगी से दाल खाई गई। रोगी के द्वारा दाल खाई गई। चार, मैं कलम के साथ लिखता हूँ। मैं कलम से लिखता हूँ। पाँच, मुझे कहाँ गया था? मुझसे कहा गया था। छह, लड़का मिठाई को रोता है। लड़का मिठाई के लिए रोता है। सात, इस किताब के अंदर बहुत कुछ है। इस किताब में बहुत कुछ है। आठ, मैंने आज पटना जाना है। मुझे आज पटना जाना है। नौ, तेरे को मेरे से क्या लेना देना? तुझे मुझसे क्या लेना देना? दस, उसे कह दो कि भाग जाए। उससे कह दो कि भाग जाए। ग्यारह, सीता से जाकर के कह देना। सीता से जाकर कह देना। बारह, तुम्हारे से कोई काम नहीं हो सकता। तुमसे कोई काम नहीं हो सकता। तेरह, मैं पत्र लिखने को बैठा। मैं पत्र लिखने के लिए बैठा। पृष्ठ सत्तर। चौदह, मैंने राम को ये बात कह दी थी। मैंने राम से ये बात कह दी थी। पंद्रह, इन दोनों घरों में एक दीवार है। इन दोनों घरों के बीच एक दीवार है। सर्वनाम, प्रोनाउन, परिभाषा। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं, जैसे मैं, तुम, हम, वे, आप आदि शब्द सर्वनाम है। सर्वनाम का शाब्दिक अर्थ है सबका नाम। ये शब्द किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा प्रयुक्त न होकर सबके द्वारा प्रयुक्त होते हैं तथा किसी एक का नाम न होकर सबका नाम होते हैं। मैं का प्रयोग सभी व्यक्ति अपने लिए करते हैं, अतः मैं किसी एक का नाम न होकर सबका नाम अर्थात सर्वनाम है। सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के छह भेद बताए गए हैं। एक, पुरुषवाचक सर्वनाम। दो, निश्चयवाचक सर्वनाम। तीन, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। चार, संबंधवाचक सर्वनाम। पाँच, प्रश्नवाचक सर्वनाम। छह, निजवाचक सर्वनाम। एक, पुरुषवाचक सर्वनाम, पर्सनल प्रोनाउन। पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष एवं अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष, मैं, हम, मैंने, हमने, मेरा, हमारा, मुझे, मुझको। मध्यम पुरुष, तू, तुम, तुमने, तुझे, तूने, तुम्हें, तुमको, तुमसे, आपने, आपको। अन्य पुरुष, वो, यह, वे, ये, इन, उन, उनको, उनसे, इन्हें, उन्हें, इससे, उसको। दो, निश्चयवाचक सर्वनाम, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। निकट या दूर के व्यक्तियों या वस्तुओं का निश्चयात्मक संकेत जिन शब्दों से व्यक्त होता है उन्हें निश्चयात्मक सर्वनाम कहते हैं, जैसे यह, वह, ये, वे। एक, ये मेरी पुस्तक है। दो, वो उनकी मेज है। तीन, ये मेरे हथियार हैं। चार, वो मेरे आदमी हैं। तीन, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, इनडेफिनिट प्रोनाउन। जिन सर्वनामों में से किसी निश्चित वस्तु का बोध नहीं होता उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे कोई, कुछ। एक, कोई आ गया तो क्या करोगे? दो, उसने कुछ नहीं लिया। चार, संबंधवाचक सर्वनाम, रिलेटिव प्रोनाउन। जिस सर्वनाम से किसी दूसरे सर्वनाम से संबंध स्थापित किया जाए उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे जो, सो। जो आया है सो जाएगा, ये ध्रुव सत्य है।
पाँच, प्रश्नवाचक सर्वनाम इंटरोगेटिव प्रोनाउन प्रश्न करने के लिए प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम शब्दों को प्रश्नवाचक सर्वनाम कहा जाता है, जैसे कौन, क्या। एक, कौन आया था? दो, वो क्या कर रहा था? तीन, दूध में क्या गिर पड़ा? छह, निजवाचक सर्वनाम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन निजवाचक सर्वनाम है आप। ये अपने आप या स्वयं के लिए प्रयुक्त सर्वनाम है, जैसे ये कार्य मैं आप ही कर लूँगा। ध्यान रहे कि यहाँ प्रयुक्त आप स्वयं के लिए प्रयुक्त है, जो कि पुरुषवाचक मध्यम पुरुष आदरणीय सर्वनाम आपसे अलग है। कभी कभी कुछ शब्द समूह भी सर्वनाम के रूप में प्रयुक्त होते हैं, जैसे एक, कुछ न कुछ, दो, कोई न कोई, तीन, सब कुछ, चार, हर कोई, पाँच, कुछ भी, छह, कुछ कुछ आदि। सर्वनाम एक नज़र में, एक पुरुषवाचक, एक उत्तम पुरुष, मैं, हम, दो, मध्यम पुरुष, तू, तुम, आप, तीन, अन्य पुरुष, वो, वह, ये, यह। दो, निश्चयवाचक, एक निकटवर्ती, यह और ये, दो, दूरवर्ती, वह और वो। तीन, अनिश्चयवाचक, एक प्राणीबोधक, कोई, दो, वस्तुबोधक, कुछ। चार, संबंधवाचक, जो, सो। पाँच, प्रश्नवाचक, एक प्राणीबोधक, कौन, दो, वस्तुबोधक, क्या। जय, छह, निजवाचक, आप। सर्वनाम के विकारी रूप। विभिन्न कारकों में प्रयुक्त होने पर सर्वनाम शब्दों के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं। सर्वनाम का प्रयोग संबोधन में नहीं होता। इसके विकारी रूप है। मैंने, मुझको, मुझसे, हमने, हमको, हमसे, मेरा, हमारा, उसने, उसको, तुमने, तुमको, आपने, आपको, तुझे, तुम्हारा, तुमसे, इसने, इसको, किसको आदि। सर्वनाम का पद परिचय पासिंग ऑफ़ प्रोनाउन किसी वाक्य में प्रयुक्त सर्वनाम का पद परिचय देने के लिए पहले सर्वनाम का भेद, लिंग, वचन, कारक एवं अन्य पदों से उसका संबंध बताना पड़ता है। जैसे एक, मैं पुस्तक पढ़ता हूँ। मैं सर्वनाम पुरुषवाचक उत्तम पुरुष लिंग पुल्लिंग, एक वचन कर्ता कारक पढ़ना, क्रिया का कर्ता। दो, चाय में कुछ पड़ा है, कुछ। सर्वनाम है, अनिश्चयवाचक पुल्लिंग, एक वचन कर्म कारक पड़ा, क्रिया का कर्म। पृष्ठ इकहत्तर। विशेषण एडजेक्टिव परिभाषा, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। जो शब्द विशेषता बताते हैं, उन्हें विशेषण कहा जाता है और उसकी विशेषता बताई जाती है, उसे विशेष्य कहा जाता है। जैसे, मोटा लड़का हंस पड़ा। यहाँ मोटा विशेषण है तथा लड़का विशेष्य संज्ञा है। विशेषण के भेद। विशेषण मूलतः चार प्रकार के होते हैं। एक, सार्वनामिक विशेषण। दो, गुणवाचक विशेषण। तीन, संख्यावाचक विशेषण। चार, परिमाण बोधक विशेषण।
एक, सार्वनामिक विशेषण डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव विशेषण के रूप में प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम को सार्वनामिक विशेषण कहा जाता है। इनके दो उपभेद हैं। एक, मौलिक सार्वनामिक विशेषण। जो सर्वनाम बिना रूपांतर के मौलिक रूप में संज्ञा के पहले आकर उसकी विशेषता बतलाते हैं, उन्हें इस वर्ग में रखा जाता है। जैसे, एक, ये मेरा घर है। दो, वो किताब फटी है। तीन, कोई आदमी रो रहा है। दो, यौगिक सार्वनामिक विशेषण। जो सर्वनाम रूपांतरित होकर संज्ञा शब्दों की विशेषता बतलाते हैं, उन्हें यौगिक सार्वनामिक विशेषण कहा जाता है। जैसे, एक, ऐसा आदमी नहीं देखा। दो, कैसा घर चाहिए। तीन, जैसा देश, वैसा भेष। दो, गुणवाचक विशेषण एडजेक्टिव ऑफ़ क्वालिटी जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम के गुण, धर्म, स्वभाव का बोध कराते हैं, उन्हें गुणवाचक सर्वनाम कहते हैं। गुणवाचक विशेषण अनेक प्रकार के हो सकते हैं, जैसे, एक कल काल बोधक नया, पुराना, ताज़ा, मौसमी, प्राचीन। दो रंग बोधक लाल, पीला, काला, नीला, बैंगनी, हरा। तीन दशा बोधक मोटा, पतला, युवा, वृद्ध, गीला, सूखा। चार गुण बोधक अच्छा भला, बुरा, कपटी, झूठा, सच्चा, पापी, न्यायी, सीधा, सरल। पाँच आकार बोधक गोल, चौकोर, तिकोना, लंबा, चौड़ा, नुकीला, सुडोल, पतला, मोटा। तीन, संख्यावाचक विशेषण एडजेक्टिव ऑफ़ नंबर जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम की संख्या का बोध कराते हैं, उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहा जाता है। ये दो प्रकार के होते हैं। एक, निश्चित संख्यावाचक। इनसे निश्चित संख्या का बोध होता है, जैसे दस लड़के, बीस आदमी, पचास रुपये। निश्चित संख्यावाचक विशेषणों को प्रयोग के अनुसार निम्न भेदों में विभक्त किया जा सकता है। एक, गणनावाचक एक, दो, चार, आठ, बारह। दो, क्रमवाचक पहला, दसवां, सौवां, चौथा। तीन, आवृत्तिवाचक तिगुना, चौगुना, सौगुना। चार सामुदायवाचक चारों, आठों, तीनों। दो, अनिश्चित संख्यावाचक। इनसे अनिश्चित संख्या का बोध होता है, जैसे एक, कुछ आदमी चले गए। दो, कई लोग आए थे। तीन, सब कुछ समाप्त हो गया। चार, परिमाण बोधक विशेषण एडजेक्टिव ऑफ़ क्वांटिटी जिन विशेषणों से संज्ञा अथवा सर्वनाम के परिमाण का बोध होता है, उन्हें परिमाण बोधक विशेषण कहते हैं, जैसे इनके भी दो भेद हैं। एक, निश्चित परिमाण बोधक, दस किलो घी, पाँच क्विंटल गेहूँ। दो, अनिश्चित परिमाण बोधक, बहुत घी, थोड़ा दूध। प्रविशेषण। वो शब्द जो विशेषणों की विशेषता बतलाते हैं, प्रविशेषण कहे जाते हैं, जैसे एक, वो बहुत तेज दौड़ता है। यहाँ तेज विशेषण है और बहुत प्रविशेषण है, क्योंकि ये तेज की विशेषता बतला रहा है। दो, सीता अत्यंत सुंदर है। यहाँ सुंदर विशेषण है तथा अत्यंत प्रविशेषण है।
विशेषणात्मक प्रत्यय। संज्ञा शब्दों को विशेषण बनाने के लिए उनमें जिन प्रत्ययों को जोड़ा जाता है, उन्हें विश्लेषणात्मक प्रत्यय कहते हैं, जैसे एक, इला, संज्ञा शब्द चमक, विशेषण चमकीला, प्रत्यय इक, संज्ञा शब्द अर्थ, विशेषण आर्थिक, तीन, प्रत्यय मान, संज्ञा शब्द बुद्धि, विशेषण बुद्धिमान, प्रत्यय ई, संज्ञा शब्द धन, विशेषण धनी, प्रत्यय वान, संज्ञा शब्द दया, विशेषण दयावान, प्रत्यय इया, संज्ञा शब्द भारत, विशेषण भारतीय। विशेषण की तुलना अवस्था। इन्हें तुलनात्मक विशेषण भी कहा जाता है। विशेषण की तीन अवस्थाएँ तुलनात्मक रूप में हो सकती है। मूलावस्था, उत्तरावस्था एवं उत्तमा अवस्था। जैसे लघु, लघुत्तर, लघुत्तम, कोमल, कोमलतर, कोमलतम, उच्च, उच्चतर, उच्चतम, सुंदर, सुंदरतर, सुंदरतम। विशेषण की तुलनावस्था। इन्हें तुलनात्मक विशेषण भी कहा जाता है। विशेषण की तीन अवस्थाएँ तुलनात्मक रूप में हो सकती हैं। मूलावस्था, उत्तरावस्था एवं उत्तमावस्था। जैसे लघु, लघुतर, लघुतम, कोमल, कोमलतर, कोमलतम, उच्च, उच्चतर, उच्चतम, सुंदर, सुंदरतर, सुंदरतम। विशेषण का पद परिचय पासिंग ऑफ़ एडजेक्टिव वाक्य में विशेषण पदों का अन्वय। पद परिचय करते समय उसका स्वरूप, भेद, लिंग, वचन, कारक और विशेष्य बताया जाता है। जैसे, काला कुत्ता मर गया। काला विशेषण, गुणवाचक, रंगबोधक, पुल्लिंग, एक वचन, विशेष्य, कुत्ता। मुझे थोड़ी बहुत जानकारी है। थोड़ी बहुत विशेषण, अनिश्चित संख्यावाचक, स्त्रीलिंग, कर्मवाचक, विशेष्य, जानकारी। पृष्ठ बहत्तर। क्रिया, वर्ब। परिभाषा, जिस शब्द में से किसी कार्य का होना या करना समझा जाए, उसे क्रिया कहते हैं, जैसे खाना, पीना, पढ़ना, सोना, रहना, जाना आदि। धातु, क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। धातु से ही क्रिया पद का निर्माण होता है, इसीलिए क्रिया के सभी रूपों में धातु उपस्थित रहती है, जैसे चलना क्रिया में चल धातु है, पढ़ना क्रिया में पढ़ धातु है, प्राय धातु में न प्रत्यय जोड़कर क्रिया का निर्माण होता है। धातु के दो भेद हैं, मूल धातु, यौगिक धातु। एक, मूल धातु, ये स्वतंत्र होती है तथा किसी अन्य शब्द पर निर्भर नहीं होती, जैसे जा, खा, पी, रह आदि। दो, यौगिक धातु। यौगिक धातु मूल धातु में प्रत्यय लगाकर कई धातुओं को संयुक्त करके अथवा संज्ञा और विशेषण में प्रत्यय लगाकर बनाई जाती है। ये तीन प्रकार की होती है। एक, प्रेरणार्थक क्रिया, धातु। प्रेरणार्थक क्रियाएँ अकर्मक एवं सकर्मक दोनों क्रियाओं से बनती हैं, जैसे मूल धातु और प्रेरणार्थक धातु। उठना, उठाना, उठवाना, करना, कराना, करवाना, देना, दिलाना, दिलवाना, सोना, सुलाना, सुलवाना, पीना, पिलाना, पिलवाना। दो, यौगिक क्रिया, धातु।
दो या दो से अधिक धातुओं के संयोग से यौगिक क्रिया बनती है, जैसे रोना, धोना, उठना, बैठना, चलना, फिरना, खा लेना, उठ बैठना, उठ जाना। तीन, नाम धातु। संज्ञा या विशेषण से बनने वाली धातु को नाम धातु कहते हैं, जैसे गाली से गरियाना, लात से लतियाना, बात से बतियाना। क्रिया के भेद। रचना की दृष्टि से क्रिया के दो भेद हैं, एक सकर्मक क्रिया, दो अकर्मक क्रिया। एक सकर्मक क्रिया ट्रांसिटिव वर्ब। जो क्रिया कर्म के साथ आती है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं, जैसे एक राम फल खाता है, खाना क्रिया के साथ कर्म फल है। दो सीता गीत गाती है, गाना क्रिया के साथ गीत कर्म है। दो अकर्मक क्रिया इंट्रांसिटिव वर्ब। अकर्मक क्रिया के साथ कर्म नहीं होता तथा उसका फल कर्ता पर पड़ता है, जैसे एक राधा रोती है, कर्म का अभाव है तथा रोती है, क्रिया का फल राधा पर पड़ता है। दो मोहन हंसता है, कर्म का अभाव है तथा हंसता है, क्रिया का फल मोहन पर पड़ता है। क्रिया के कुछ अन्य भेद निम्नवत है। एक सहायक क्रिया हेल्पिंग वर्ब। सहायक क्रिया मुख्य क्रिया के साथ प्रयुक्त होकर अर्थ को स्पष्ट एवं पूर्ण करने में सहायता करती है, जैसे एक मैं घर जाता हूँ, यहाँ जाना मुख्य क्रिया है और हूँ सहायक क्रिया है। दो वो हंस रहे थे, यहाँ हंसना मुख्य क्रिया है और रहे थे सहायक क्रिया है। दो पूर्वकालिक क्रिया एब्सोल्यूटिव वर्ब। जब कर्ता एक क्रिया को समाप्त कर दूसरी क्रिया करना प्रारंभ करता है तब पहली क्रिया को पूर्वकालिक क्रिया कहा जाता है, जैसे राम भोजन करके सो गया। यहाँ भोजन करके पूर्वकालिक क्रिया है जिसे करने के बाद उसने दूसरी क्रिया सो जाना संपन्न की है। तीन नामबोधक क्रिया नॉमिनल वर्ब। संज्ञा अथवा विशेषण के साथ क्रिया जुड़ने से नामबोधक क्रिया बनती है, जैसे एक संज्ञा धन क्रिया बराबर नामबोधक क्रिया। लाठी धन मारना बराबर लाठी मारना, रक्त धन खोलना बराबर रक्त खोलना। विशेषण धन क्रिया बराबर नामबोधक क्रिया, जैसे एक दुखी धन होना दुखी होना, दो पीला धन पड़ना पीला पड़ना। चार द्विकर्मक क्रिया डबल ट्रांसिटिव वर्ब। जिस क्रिया के दो कर्म होते हैं उसे द्विकर्मक क्रिया कहा जाता है, जैसे एक अध्यापक ने दो छात्रों को हिंदी पढ़ाई, दो कर्म छात्रों और हिंदी। दो श्याम ने राम को थप्पड़ मार दिया, दो कर्म राम और थप्पड़। पांच संयुक्त क्रिया कंपाउंड वर्ब। जब कोई क्रिया दो क्रियाओं के संयोग से निर्मित होती है तब उसे संयुक्त क्रिया कहते हैं, जैसे एक वो खाने लगा, दो मुझे पढ़ने दो, तीन वो पेड़ से कूद पड़ा, चार मैंने किताब पढ़ ली, पांच वो खेलती कूदती रहती है, छह आप आते आते रहिए, सात चिड़िया उड़ा करती है, आठ अब त्यागपत्र दे ही डालो।
छह, तिहत्तर। छह, क्रियार्थक संज्ञा वर्बल नाउन जब कोई क्रिया संज्ञा की भांति व्यवहार में आती है, तब उसे क्रियार्थक संज्ञा कहते हैं। जैसे, एक, टहलना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। दो, देश के लिए मरना कीर्तिदायक है। क्रिया के संबंध में निम्न तथ्य भी विचारणीय है। एक, वाच्य वॉइस वाच्य क्रिया का रूपांतरण है, जिसके द्वारा ये पता चलता है कि वाक्य में कर्ता, कर्म या भाव में से किसकी प्रधानता है। वाक्य के तीन भेद हैं। एक, कृत वाच्य। क्रिया के उस रूपांतरण को कृतवाच्य कहते हैं, जिससे वाक्य में कर्ता की प्रधानता का बोध होता है। एक, राम ने दूध पिया। दो, सीता गाती है। तीन, मैं स्कूल गया। दो, कर्मवाच्य। क्रिया के उस रूपांतरण को कर्मवाच्य कहते हैं, जिससे वाक्य में कर्म की प्रधानता का बोध होता है, जैसे एक, लेख लिखा गया। दो, गीत गाया गया। तीन, पुस्तक पढ़ी गई। तीन, भाववाच्य। क्रिया का वो रूपांतर भाववाच्य कहलाता है, जिससे वाक्य में भाव या क्रिया की प्रधानता का बोध होता है। जैसे एक, मुझसे चला नहीं जाता। दो, उससे चुप नहीं रहा जाता। तीन, सीता से दूध नहीं पिया जाता। दो, प्रयोग। वाक्य में क्रिया किसका अनुसरण कर रही है? कर्ता, कर्म या भाव का। इस आधार पर तीन प्रकार के प्रयोग माने गए हैं। एक, कर्तरी प्रयोग। इन वाक्यों में प्रक्रिया के लिंग, वचन और पुरुष कर्ता के लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार होते हैं। जैसे, राम पुस्तक पढ़ता है, क्रिया कर्ता अनुसारी है। दो, सीता आम खाती है, क्रिया कर्ता अनुसारी है। दो, कर्मणि प्रयोग। जब वाक्य में क्रिया के लिंग, वचन, पुरुष, कर्म का अनुसरण करते हैं, तब कर्मणि प्रयोग होता है। जैसे एक, राधा ने गीत गाया, क्रिया कर्म के अनुसार पुल्लिंग है। दो, मोहन ने किताब पढ़ी, क्रिया कर्म के अनुसार स्त्रीलिंग है। तीन, भावे प्रयोग। जब वाक्य के क्रिया के लिंग, वचन और पुरुष कर्ता का अनुसरण न कर सदैव एक वचन, पुल्लिंग एवं अन्य पुरुष में हो, तब भावे प्रयोग होता है। जैसे एक, राम से गाया नहीं जाता। दो, सीता से गाया नहीं जाता। तीन, लड़कों से गाया नहीं जाता। इन तीनों वाक्यों में कर्ता के बदलने पर भी क्रिया अपरिवर्तित है तथा वो एक वचन, पुल्लिंग, अन्य पुरुष में है, अतः ये भावे प्रयोग है। तीन, काल, टेंसेस। क्रिया के जिस रूप से कार्य व्यापार के समय तथा उसकी पूर्णता अथवा अपूर्णता का बोध होता है, उसे काल कहते हैं। काल के तीन भेद होते हैं, एक वर्तमान काल, दो भूतकाल, तीन भविष्यत काल। एक वर्तमान काल। वर्तमान काल में क्रिया व्यापार की निरंतरता रहती है, इसके पांच भेद है। एक, सामान्य वर्तमान, ये पढ़ता है। दो, तात्कालिक वर्तमान, ये पढ़ रहा है। तीन, पूर्ण वर्तमान, वो पढ़ चुका है। तीन, चार, संदिग्ध वर्तमान, वो पढ़ता होगा। पांच, संभाव्य वर्तमान, वो पढ़ता हो। दो, भूतकाल। भूतकाल में क्रिया व्यापार की समाप्ति का बोध होता है, इसके छह भेद हैं। एक, सामान्य भूत, सीता गई। दो, आसन्न भूत, सीता गई है। तीन, पूर्ण भूत, सीता गई थी। चार, अपूर्ण भूत, सीता जा रही थी। पांच, संदिग्ध भूत, सीता गई होगी। छह, हेतु हेतु मदभूत, सीता जाती, क्रिया होने वाली थी पर हुई नहीं।
तीन, भविष्यत काल। भविष्य में होने वाली क्रिया का बोध भविष्यत काल से होता है, इसके तीन भेद हैं। एक, सामान्य भविष्य। राम पढ़ेगा। दो, संभाव्य भविष्य, संभव है राम पढ़े। तीन, हेतु हेतु मद भविष्य, छात्रवृत्ति मिले तो राम पढ़े। इसमें क्रिया का होना दूसरी क्रिया के होने पर निर्भर है। क्रिया का पद परिचय। पासिंग ऑफ़ वर्ब क्रिया के पद परिचय में क्रिया क्रिया का भेद, वाच्य, लिंग, पुरुष, वचन, काल और वो शब्द जिससे क्रिया का संबंध है, बतानी चाहिए। जैसे, एक, राम ने पुस्तक पढ़ी पढ़ी। क्रिया सकर्मक कर्मवाच्य सामान्य भूत स्त्रीलिंग एक वचन कर्म पुस्तक से संबंधित। दो, मोहन कल जाएगा। जाएगा, क्रिया अकर्मक कृतवाच्य सामान्य भविष्यत पुल्लिंग एक वचन कर्ता मोहन से संबंधित। पृष्ठ चौहत्तर। अव्यय। इनडिक्लिनेबल्स परिभाषा, ऐसे शब्द जिनमें लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि के कारण कोई विकार नहीं आता, अव्यय कहलाते हैं। ये शब्द सदैव अपरिवर्तित, अविकारी एवं अव्यय रहते हैं। इनका मूल रूप स्थिर रहता है, कभी बदलता नहीं। जैसे आज, कब, इधर, किंतु, परंतु, क्यों, जब, तब और अंतः, इसीलिए आदि। अव्यय के भेद। अव्यय के चार भेद बताए गए हैं। एक, क्रिया विशेषण, दो, संबंध बोधक, तीन, समुच्चय बोधक, चार, विस्मयादि बोधक। एक, क्रिया विशेषण। जो शब्द क्रिया की विशेषता बतलाते हैं, उन्हें क्रिया विशेषण कहा जाता है। अर्थ के आधार पर क्रिया विशेषण चार प्रकार के होते हैं। एक, स्थानवाचक, एक स्थितिवाचक, यहाँ, वहाँ, भीतर, बाहर। दो, दिशावाचक, इधर, उधर, दाएँ, बाएँ। दो, कालवाचक। एक, समयवाचक, आज, कल, अभी, तुरंत। दो, अवधिवाचक, रात भर, दिन भर, आजकल, नित्य। तीन, बारंबार वाचक, हर बार, कई बार, प्रतिदिन। तीन, परिमाणवाचक। एक, अधिकता बोधक, बहुत, खूब, अत्यंत, अति। दो, न्यूनता बोधक, जरा, थोड़ा, किंचित, कुछ। तीन, पर्याप्ति बोधक, बस, यथेष्ट, काफ़ी, ठीक। चार तुलना बोधक, कम, अधिक, इतना, उतना। पाँच श्रेणी बोधक, बारी बारी, तिल तिल, थोड़ा थोड़ा। चार, रीतिवाचक, ऐसे, वैसे, कैसे, धीरे, अचानक, कदाचित, अवश्य, इसलिए, तक, सा, तो, हाँ, जी, यथासंभव। दो, संबंध बोधक, जो अवयव किसी संज्ञा के बाद आकर उस संज्ञा का संबंध वाक्य के दूसरे शब्द से दिखाते हैं, उन्हें संबंध बोधक कहते हैं। जैसे एक, वो दिन भर काम करता रहा। दो, मैं विद्यालय तक गया था। तीन, मनुष्य पानी के बिना जीवित नहीं रह सकता।
संबंध बोधक अव्ययों के कुछ और उदाहरण निम्नवत हैं। अपेक्षा, समान, बाहर, भीतर, पूर्व, पहले, आगे, पीछे, संग, सहित, बदले, सहारा, आसपास, भरोसे, मात्र, पर्यंत, भर, तक, सामने। तीन, समुच्चय बोधक। दो वाक्यों को परस्पर जोड़ने वाले शब्द समुच्चय बोधक अव्यय कहे जाते हैं, जैसे, सूरज निकला और पक्षी बोलने लगे। यहाँ और समुच्चय बोधक अव्यय है। समुच्चय बोधक अव्यय मूलतः दो प्रकार के होते हैं, एक सामान्य अधिकरण, दो व्यधिकरण। पुनः सामान्य अधिकरण समुच्चय बोधक के चार उपभेद हैं, एक संयोजक और एवं तथा, दो विभाजक या अथवा किंवा नहीं तो। तीन विरोध दर्शक पर, परंतु, लेकिन, किंतु, मगर, वरन। चार परिणाम दर्शक, इसीलिए, अंतः, अतएव। व्यधिकरण समुच्चय बोधक के भी चार उपभेद हैं, एक कारणवाचक क्योंकि, जो कि, इसलिए की। दो उद्देश्यवाचक की, जो, ताकि। तीन संकेतवाचक जो, तो, यदि, तो, यद्यपि, तथापि। चार स्वरूपवाचक की, जो, अर्थात, यानी। चार विस्मयादि बोधक। जिन अव्ययों से हर्ष, शोक, घृणा आदि भाव व्यंजित होते हैं तथा जिनका संबंध वाक्य के किसी पद से नहीं होता, उन्हें विस्मय आदि बोधक अव्यय कहते हैं, जैसे हाय वो चल बसा। इस अव्यय के निम्न उपभेद हैं। एक हर्ष बोधक, वाह, आहा, धन्य, शाबाश। दो शोक बोधक, हाय, आह, त्राही त्राही। तीन आश्चर्य बोधक, ऐ, क्या, ओहो, हैं। चार स्वीकार बोधक, हाँ, जी हाँ, अच्छा, जी, ठीक। पांच अनुमोदन बोधक, ठीक, अच्छा, हाँ हाँ। छह तिरस्कार बोधक, छी, हट, धिक, दूर। संबोधन बोधक, अरे, रे, जी, हे, अहो। निपात। मूलतः निपात का प्रयोग अव्ययों के लिए होता है। इनका कोई लिंग वचन नहीं होता। निपातों का प्रयोग निश्चित शब्द या पूरे वाक्य को श्रव्य भावार्थ प्रदान करने के लिए होता है। निपात सहायक शब्द होते हुए भी वाक्य के अंग नहीं होते। निपात का कार्य शब्द समूह को बल प्रदान करना भी है। निपात कई प्रकार के होते हैं, जैसे एक स्वीकृति बोधक, हाँ, जी, जी हाँ। दो नकारात्मक बोधक, जी नहीं, नहीं। तीन निषेधात्मक, मत। चार प्रश्न बोधक, क्या। पांच विस्मय बोधक, काश। छह तुलना बोधक, सा। सात अवधारणा बोधक, ठीक, करीब, लगभग, तकरीबन। आठ आदर बोधक, जी। अव्यय का पद परिचय, पासिंग ऑफ इनडिक्लिनेबल्स। वाक्य में अव्यय का पद परिचय देने के लिए अव्यय, उसका भेद, उससे संबंध रखने वाला पद, इतनी बातों का उल्लेख करना चाहिए। जैसे वो धीरे धीरे चलता है, धीरे धीरे अव्यय क्रिया विशेषण रीतिवाचक क्रिया चलते की विशेषता बताने वाला।
पृष्ठ पचहत्तर। वस्तुनिष्ठ प्रश्न। एक, वस्तु, स्थान, भाव या विचार के द्योतक शब्द को क्या कहते हैं? ए, संज्ञा, बी, सर्वनाम, सी, विशेषण, डी, विशेष्य। उत्तर ए, संज्ञा। दो, व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के कितने भेद होते हैं? ए, तीन, बी, चार, सी, पाँच, डी, छह। उत्तर ए, तीन। तीन, स्त्रीत्व शब्द में कौन सी संज्ञा है? ए, जातिवाचक संज्ञा, बी, व्यक्तिवाचक संज्ञा, सी, भाववाचक संज्ञा, डी, द्रव्यवाचक संज्ञा। उत्तर सी, भाववाचक संज्ञा। चार, भारतीय शब्द का बहुवचन है। ए, भारतीयों, बी, भारतीयों, सी, भारती, डी, इनमें से कोई नहीं। उत्तर ए, भारतीयों। पाँच, सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? ए, सूर्याणी, बी, सूर्य, सी, सूर्याई, डी, सूर्यो। उत्तर बी, सूर्या। छह, बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है। इस वाक्य में काले मोटे छपे शब्द की संज्ञा बताइए, यानी बुढ़ापा। ए, जातिवाचक संज्ञा, बी, व्यक्तिवाचक संज्ञा, सी, भाववाचक संज्ञा, डी, इनमें से कोई नहीं। उत्तर सी, भाववाचक संज्ञा। सात, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द संज्ञा है? ए, क्रुद्ध, बी, क्रोध, सी, क्रोधी, डी, क्रोधित। उत्तर बी, क्रोध। आठ, आँसू का बहुवचन क्या होगा? ए, आँसू, बी, आंसुएँ, सी, आंसुओं, डी, इनमें से कोई नहीं। उत्तर सी, आंसुओं। नौ, निम्नलिखित शब्दों में से एक शब्द पुल्लिंग है, उसे बताइए। ए, बुढ़ापा, बी, जड़ता, सी, घटना, डी, दया। उत्तर ए, बुढ़ापा। दस, निम्नलिखित वाक्य को पढ़िए तथा उसमें कारक के सही शब्द को और सही भेद को पहचानिए। हे प्रभु, मेरी इच्छा पूर्ण करो। ए, अधिकरण कारक, बी, संबंध कारक, सी, संबोधन कारक, डी, अपादान कारक। उत्तर सी, संबोधन कारक। ग्यारह, भाववाचक संज्ञा बनाइए। ए, लड़कापन, बी, लड़काई, सी, लड़कपन, डी, लड़काईपन। उत्तर सी, लड़कपन। बारह, सच चरित्रता किस मूल शब्द से बना है? ए, सतचरित, बी, सरित्र, सी, चरित्रता, डी, सच्चरित्र। उत्तर बी, चरित्र। तेरह, कौन सा शब्द बहुवचन है? ए, माता, बी, प्राण, सी, लड़का, डी, किताब। उत्तर बी, प्राण। चौदह, निम्नलिखित में कौन सा शब्द पुल्लिंग है? ए, कपट, बी, सुंदरता, सी, मूर्खता, डी, निद्रा। उत्तर ए, कपट। पंद्रह, गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा? एक, गीदड़िन, बी, गीदड़नी, सी, गीदड़ी, डी, गीदड़िया। उत्तर सी, गीदड़ी। सोलह, किस वाक्य में अपादान कारक है? ए, राम ने रावण को तीर से मारा, दो। मोहन से अब सहा नहीं जाता, सी, हिमालय से गंगा निकलती है, डी, चाकू से फल काटो। उत्तर सी, हिमालय से गंगा निकलती है। सत्रह, हिंदी में शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? ए, संज्ञा, बी, सर्वनाम, सी, क्रिया, डी, प्रत्यय। उत्तर ए, संज्ञा।
अठारह, निम्नलिखित में भाववाचक संज्ञा कौन सी है? ए, शत्रुता, बी, वीर, सी, मनुष्य, डी, गुरु। उत्तर ए, शत्रुता। उन्नीस, निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्दों का चयन कीजिए। ए, अपराध, बी, अध्याय, सी, स्वदेश, डी, स्थापना। उत्तर डी, स्थापना। बीस, अर्थ के विचार से संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं? ए चार, बी पाँच, सी छह, डी सात। उत्तर बी पाँच। इक्कीस, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है? ए गाय, बी पहाड़, सी यमुना, डी आम। उत्तर सी यमुना। बाईस, कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? ए जवान, बी बालक, सी सुंदर, डी मनुष्य। उत्तर सी सुंदर। तेईस, कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है? ए मिठाई, बी चतुराई, सी लड़ाई, डी उतराई। उत्तर ए मिठाई। चौबीस, जातिवाचक संज्ञा बताएँ। ए लड़का, बी सेना, सी श्याम, डी दुख। उत्तर ए लड़का। पच्चीस, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? ए सहारा, बी सूचीपत्र, सी सियार, डी परिषद। सही उत्तर है डी परिषद। पृष्ठ छिहत्तर। छब्बीस, नेत्री शब्द का पुल्लिंग रूप है। ए नेता, बी नेत्र, सी नेतिन, डी नेताइन। उत्तर ए नेता। सत्ताईस, कारक के कितने भेद हैं? ए सात, बी आठ, सी नौ, डी दस। उत्तर बी आठ। अट्ठाईस, के लिए किस कारक का चिन्ह है? ए कर्म, बी संप्रदान, सी संबंध, डी अपादान। उत्तर बी संप्रदान। उनतीस, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। इस वाक्य में से किस कारक का चिन्ह है? ए कर्म, बी करण, सी अपादान, डी अधिकरण। उत्तर सी अपादान। तीस, वृक्ष पर पक्षी बैठे हैं। इस वाक्य में पर कौन सा कारक है? ए कर्म, बी संप्रदान, सी अपादान, डी अधिकरण। उत्तर डी अधिकरण। इकतीस, वो बाहर घर से बाहर गया। इस वाक्य में से कौन सा कारक है? ए कर्ता, बी कर्म, सी करण, डी अपादान। उत्तर डी अपादान। बत्तीस, चारपाई पर भाई साहब बैठे हैं। इस वाक्य में चारपाई शब्द किस कारक में है? ए करण, बी संप्रदान, सी संबंध, डी अधिकरण। उत्तर डी अधिकरण। तैतीस, निम्नलिखित शब्दों में सदा स्त्रीलिंग वाला शब्द कौन सा है? ए पक्षी, बी बाज, सी मकड़ी, डी गेंडा। उत्तर ए पक्षी। चौतीस, व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द क्या है? ए भाववाचक संज्ञा, बी विशेषण, सी क्रिया, डी अव्यय। उत्तर ए भाववाचक संज्ञा। पैंतीस, निम्नलिखित संज्ञा विशेषण जोड़ी में कौन सा सही नहीं है? ए विष विषैला, बी पिता पैतृक, सी आदि आदिम, डी प्रांत प्रांतिक। उत्तर डी प्रांत प्रांतिक। छत्तीस, कवि का स्त्रीलिंग है। ए कवयित्री, बी कवित्री, सी कवयित्री, डी कवित्री। उत्तर सी कवयित्री। सैंतीस, हिंदी भाषा में वचन कितने प्रकार के हैं? ए तीन, बी दो, सी चार, डी पाँच। उत्तर बी दो। अड़तीस, लिंग की दृष्टि से दही क्या है? ए स्त्रीलिंग, बी पुल्लिंग, सी नपुंसक लिंग, डी उभयलिंग। उत्तर सी नपुंसक लिंग। उनतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? ए उत्साह, बी चक्रव्यूह, सी मृत्यु, डी संकल्प। उत्तर सी मृत्यु। चालीस, बाल का स्त्रीलिंग है। ए बालिका, बी बालिका, सी बाला, डी बाली। उत्तर सी बाला। इकतालीस, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को क्या कहते हैं? ए सर्वनाम, बी विशेषण, सी क्रिया, डी अव्यय। उत्तर ए सर्वनाम। बयालीस, निम्नलिखित वाक्य में से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है? ए वो स्वयं यहाँ नहीं आना चाहती। बी आपके आग्रह पर मैं दिल्ली जा सकता हूँ। सी मैं तेरे को एक घड़ी दूँगा। डी मुझे इस बैठक की सूचना नहीं थी। उत्तर सी मैं तेरे को एक घड़ी दूँगा। तिरालीस, मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? ए उत्तम पुरुष, बी मध्यम पुरुष, सी अन्य पुरुष, डी इनमें से कोई नहीं। उत्तर ए उत्तम पुरुष। चवालीस, सर्वनाम के कितने प्रकार हैं? ए चार, बी पाँच, सी छह, डी सात। उत्तर सी छह। पैंतालीस, निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? ए क्या, बी कुछ, सी कौन, डी यह। उत्तर डी यह। छियालीस, इनमें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? ए कौन, बी जो, सी कोई, डी वह। उत्तर सी कोई। सैतालीस, ये घोड़ा अच्छा है। इस वाक्य में यह क्या है? ए संज्ञा, बी सर्वनाम, सी विशेषण, डी सार्वनामिक विशेषण। उत्तर ए संज्ञा। अड़तालीस, संबंधवाचक सर्वनाम बताएँ। ए कोई, बी कौन, सी जो, डी वह। उत्तर सी जो। उनचास, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? ए विशेषण, बी विशेष्य, सी क्रिया, डी अव्यय। उत्तर बी विशेष्य। पृष्ठ सतहत्तर। पचास, विशेषण के कितने प्रकार हैं? ए तीन, बी चार, सी पाँच, डी छह। उत्तर बी चार। इक्यावन, निम्नलिखित में से एक विशेषण चुनिए। ए भलाई, बी मिठास, सी थोड़ा, डी स्वयं। उत्तर सी थोड़ा। बावन, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द विशेषण है? ए सच्चा, बी शीतलता, सी नम्रता, डी मिठास। उत्तर ए सच्चा। तिरपन, निम्नलिखित वाक्य का काला शब्द विशेषण है, उसका भेद छाटिए। कुछ बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे थे। ए गुणवाचक विशेषण, बी अनिश्चयवाचक परिमाणवाचक विशेषण, सी सार्वनामिक विशेषण, डी अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। उत्तर डी अनिश्चय संख्यावाचक विशेषण। चौवन, आलस्य शब्द का विशेषण क्या है? ए आलस, बी आलस, सी आलसी, डी आलसीपन। उत्तर सी आलसी। पचपन, इनमें से गुणवाचक विशेषण कौन सा है? ए चौगना, बी नया, सी तीन, डी कुछ। उत्तर बी नया। छप्पन, निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेषण है? ए मात्र, बी खर्च, सी निपट, डी चुपचाप। उत्तर सी निपट। सत्तावन, मानव शब्द से विशेषण बनेगा। ए मनुष्य, बी मानवीकरण, सी मानवता, डी मानवीय। उत्तर डी मानवीय।
अट्ठावन, उत्कर्ष का विशेषण क्या होगा? ए अपकर्ष, बी अवकर्ष, सी उत्कृष्ट, डी उत्कीर्ण। उत्तर सी उत्कृष्ट। उनसठ, आदर शब्द से विशेषण बनेगा। ए आदरकारी, बी आदरपूर्वक, सी आदरणीय, डी इनमें से कोई नहीं। उत्तर सी आदरणीय। साठ, संस्कृति का विशेषण है। ए संस्कृत, बी संस्कृति, सी सांस्कृतिक, डी सांस्कृतिक। उत्तर डी सांस्कृतिक। इकसठ, पशु शब्द का विशेषण क्या है? ए पाशविक, बी पशुत्व, सी पशुपति, डी पशुता। उत्तर ए पाशविक। बासठ, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? ए सौंदर्य, बी बेकारी, सी वृक्ष, डी फुफेरा। उत्तर डी फुफेरा। तिरसठ, प्रिय विशेषण के साथ प्रयुक्त होने वाली संज्ञा नहीं है। ए विषय, बी कवि, सी मित्र, डी बैरी। उत्तर डी बैरी। चौसठ, किस वाक्य में अच्छा शब्द का प्रयोग विशेषण के रूप में हुआ है? ए तुमने अच्छा किया जो आ गए। बी ये स्थान बहुत अच्छा है। सी अच्छा तुम घर जाओ। डी अच्छा है वो अभी आ जाए। उत्तर बी ये स्थान बहुत अच्छा है। पैंसठ, रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं? ए दो, बी तीन, सी चार, डी पांच। उत्तर ए दो। छियासठ, क्रिया का मूल रूप कहलाता है। ए धातु, बी कारक, सी क्रिया विशेषण, डी इनमें से कोई नहीं। उत्तर ए धातु। सड़सठ, निम्नलिखित क्रियाओं में से कौन सी क्रिया अनुकरणात्मक नहीं है? ए फड़फड़ाना, बी मिमियाना, सी झुटलाना, डी हिनहिनाना। उत्तर सी झुटलाना। अड़सठ, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा ऐसा वाक्य है जिसकी क्रिया कर्ता के लिंग के अनुसार ठीक नहीं है? ए राम आता है, बी घोड़ा दौड़ता है, हाथी सोती है, डी लड़की जाती है। उत्तर सी हाथी सोती है। उनहत्तर, काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? ए संज्ञा, बी सर्वनाम, सी क्रिया, डी क्रिया विशेषण। उत्तर सी क्रिया विशेषण। सत्तर, मैं खाना खा चुका हूँ, इस वाक्य में भूतकालिक भेद इंगित कीजिए। ए सामान्य भूत, बी पूर्ण भूत, सी आसन्न भूत, डी संदिग्ध भूत। उत्तर पी पूर्ण भूत। इकहत्तर, किस वाक्य में क्रिया वर्तमान काल में है? ए उसने फल खा लिए थे। बी मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ। सी अचानक बिजली कौंध उठी। डी कल वो आने वाले थे। उत्तर बी मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ। पृष्ठ अठहत्तर। बहत्तर, चिड़िया आकाश में उड़ रही है, इस वाक्य में उड़ रही क्रिया किस प्रकार की है? ए अकर्मक, बी सकर्मक, सी समापिका, डी असमापिका। उत्तर ए अकर्मक। तिहत्तर, किस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है? ए उसने पुस्तक पढ़ी, बी उसने पुस्तक पढ़ी है, सी उसने पुस्तक पढ़ी थी, डी उसने पुस्तक पढ़ी होगी। उत्तर ए उसने पुस्तक पढ़ी। चौहत्तर, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? ए गेहूं पिस रहा है, बी मैं बालक को जगवाता हूँ, सी मदन गोपाल को हंसा रहा है, डी राम पत्र लिखता है। उत्तर ए गेहूं पिस रहा है।
पिचहत्तर, सामान्य वर्तमान काल का उदाहरण है। ए, सीता बाज़ार जाती होगी। बी, रमेश ने समाचार पत्र पढ़ा। सी, वर्षा हो रही थी। डी, वो कलकत्ता जाता है। उत्तर डी, वो कलकत्ता जाता है। छिहत्तर, निम्नलिखित में से किस वाक्य का अकर्मक क्रिया है? ए, श्याम भात खाता है। बी, ज्योति रोती है। सी, मैंने उसे पुस्तक डी, उसकी कमीज है। उत्तर बी, ज्योति रोती है। सतहत्तर, निम्नलिखित में विकारी शब्द कौन से हैं? ए, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। बी, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। सी, क्रिया, विशेषण, संबंध बोधक, विस्मयादि बोधक। डी, इनमें से कोई नहीं। उत्तर ए, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। अठहत्तर, अविकारी शब्द होता है। ए, संज्ञा, बी, सर्वनाम, सी, विशेषण, डी, अव्यय। उत्तर डी, अव्यय। उनासी, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? ए, सूर्योदय, बी, नीला, सी, विगत, डी, धीरे धीरे। उत्तर डी, धीरे धीरे। अस्सी, अव्यय के कितने भेद हैं? ए, तीन, बी, चार, सी, पाँच, डी, छह। उत्तर बी, चार। इक्यासी, किस एक वाक्य में क्रिया विशेषण प्रयुक्त हुआ है? ए, वो धीरे से बोलता है, बी, वो काला कुत्ता है, सी, रमेश तेज धावक है, डी, सत्यवाणी सुंदर होती है। उत्तर ए, वो धीरे से बोलता है। अध्याय समाप्त। पृष्ठ उनासी।